हाय गाइस, आज हम शेयर करेंगे करौंदे का खट्टा मीठा अचार। बहुत ही ज़्यादा स्वाद बनता है। दोस्तों, करौंदा बरसात का फल होता है और बरसात के टाइम में धूप पॉसिबल नहीं है, तो ये अचार हम बिना धूप के बनाएंगे और ये सालों साल टिकेगा, ख़राब नहीं होता। बिना धूप के इस चटपटे से अचार की रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और अगर वीडियो अच्छी लग जाए तो लाइक करना मत भूलिएगा, शेयर कीजिएगा। करौंदे का खट्टा मीठा अचार बनाएंगे आज हम। एकदम फ्रेश करौंदे लिए हैं हमने। ये वजन में लगभग 250 ग्राम के करीब है। इन्हें अच्छे से वॉश कर लिया है। उसके बाद इनके ऊपर का पानी यानी कि ऊपर की नमी हमने फ़ैन की हवा में सुखा ली है। अब ये तैयार है अचार में जाने के लिए। सबसे पहले इन्हें हम साफ़ कर लेंगे। इनके ऊपर जो स्टेम पार्ट लगा रहता है, डंठल, इसे हम ट्रिम करके अलग कर देंगे। उसके बाद इन्हें लंबाई में काटेंगे। इनके अंदर देखेंगे आप एक छोटा सा बीज होता है। ये बीज नरम है, सॉफ्ट है, तो इसे हम नहीं निकालेंगे। अगर इनके सीड्स डार्क कलर के हैं तो उन्हें ज़रूर निकाल दें, वो थोड़े से हार्ड होते हैं जो खाने में अच्छे नहीं लगते। अगर आपके पास समय है तो आप ये सॉफ्ट बीज भी निकाल कर बाहर कर सकते हैं और बिना बीज के ही करौंदे का अचार बना सकते हैं इस तरीके से। बस इसी तरीके से हम करौंदे को साफ़ कर लेंगे और काटते जाएंगे। यहाँ पर हमारे सभी करौंदे कट कर तैयार हैं और ये इनका वेस्ट है, मतलब बीज और थोड़े से ख़राब करौंदे ये हमने अलग कर दिए हैं। नेक्स्ट स्टेप में हम एक पैन के अंदर 100 ग्राम गुड़ और 100 ग्राम चीनी ऐड करेंगे। आप दोनों में से किसी एक चीज़ से भी ये अचार बना सकते हैं। गुड़ से अचार का स्वाद और कलर अच्छा आता है और चीनी से मिठास अच्छी मिलती है। चार बड़े चम्मच पानी ऐड करेंगे और आंच को चालू करेंगे और इन दोनों ही चीज़ों को अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। इसकी हम एक सिरप तैयार करेंगे। एक तार की चाशनी तैयार करनी है। आंच को मीडियम टू लो रखेंगे। अब आप देख सकते हैं चीनी और गुड़ अच्छे से पक चुके हैं, बबल्स उठ रहे हैं। अब चम्मच पे लगी चाशनी को हल्का सा ठंडा होने दीजिए। उसके बाद अपनी फिंगर और थंब के मदद से इस तरीके से एक तार बनाकर देखिए चाशनी का। एक तार की चाशनी बनकर तैयार है। अब चूल्हे की आंच को बंद कर देंगे, इसे और नहीं पकाना है। चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। थर्ड स्टेप में हम एक पैन के अंदर एक चम्मच तेल गरम करेंगे और तड़के के अंदर ऐड करेंगे। आधी छोटी चम्मच कलौंजी और सौंफ ऐड करेंगे। साथ ही में जीरा ऐड कर लेंगे एक चौथाई छोटा चम्मच। इन मसालों को थोड़ा सा क्रैकल होने देंगे। जैसे ही मसाले फूटने लग जाएंगे हम तेल के अंदर ये कटे हुए करौंदे ऐड कर लेंगे और इन्हें भी थोड़ा सा सौटे कर लेंगे। करौंदों को हम पैन में फ्राई कर लेंगे। इस समय चूल्हे की आंच को तेज़ रखेंगे और इन्हें थोड़ा सा टॉस करते हुए पका लेंगे। अचार के लिए जो काम धूप करती है वो हम इस पैन के अंदर करेंगे, यानी कि इन करौंदों को सॉफ्ट कर लेंगे। चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर लेंगे। एक अढ़ाई छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स ऐड कर लेंगे। एक चुटकी हींग ऐड कर लेंगे। चौथाई छोटा चम्मच नमक ऐड कर लेंगे। चौथाई छोटा चम्मच ही काला नमक ऐड कर लेंगे या फिर स्वाद के अनुसार। अब इन्हें अच्छे से भून लेंगे मसालों के साथ। चूल्हे की आंच को कम कर देंगे और इन्हें अच्छे से कुक कर लेंगे।
दोस्तों, यदि आप हरी मिर्च और करौंदे का इंस्टेंट अचार बनाना चाहते हैं या फिर करौंदे के अचार की और भी रेसिपीज़ देखना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में येस लिखिएगा, हम आपके साथ करौंदे की सभी रेसिपीज शेयर कर देंगे। करौंदे मसालों के साथ अच्छे से फ्राई हो चुके हैं और ये अच्छे से सॉफ्ट भी हो गए हैं। अब इसके अंदर हम चाशनी ऐड करेंगे जो हमने बनाकर रखी थी। छान कर ऐड करेंगे ताकि जो भी इम्प्योरिटीज़ हों ये इसी छन्ने में रह जाएँ। और यहाँ पर हमें साफ़ सुथरी चाशनी मिल गई है। मज़ेदार स्वाद के लिए एक बड़ा चम्मच सौंफ पाउडर, एक बड़ा चम्मच भुना हुआ धनिया जीरा पाउडर, इसमें थोड़ी सी लाल मिर्च भी ऐड है, साबुत लाल मिर्च पीस कर, एक अठाई छोटा चम्मच या फिर दो पिंच के करीब गरम मसाला ऐड करेंगे। एक चौथाई छोटा चम्मच चाट मसाला ऐड करेंगे। गरम मसाला और चाट मसाले की रेसिपी चाहिए तो कमेंट कीजिएगा। अचार के अच्छे कलर के लिए एक बड़ा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे, ये टोटली ऑप्शनल है। अब इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे। आँच को इस टाइम मीडियम टू लो रखेंगे और अब हम इन्हें तब तक पकाएंगे जब तक कि चाशनी वापस से थिक ना हो जाए। चूँकि हमने इसके अंदर करौंदे और मसाले ऐड किए हैं तो चाशनी थोड़ी सी पतली हो जाती है। थोड़ा सा और कुक कर लेंगे और उसके बाद हम इन्हें ठंडा करके स्टोर करेंगे। अब इस टाइम पे आपको ये बात का भी ध्यान रखना है कि चाशनी ठंडी होने पे और भी थिक होती है, तो इसे मीडियम कंसिस्टेंसी पे ही हमें गैस की आंच को बंद करना होगा। अब आप देख सकते हैं हमारी चाशनी अच्छे से रेडी हो चुकी है। इसकी कंसिस्टेंसी भी मीडियम थिक है और इसे अब हम गैस की आंच से उतार लेंगे। गैस की आंच को बंद करेंगे और इसे ठंडा होने देंगे। करौंदे भी सॉफ्ट हो चुके हैं, आप इन्हें ऐसे प्रेस करके भी चेक कर सकते हैं। इसे एक बोल में शिफ्ट करेंगे और ठंडा करेंगे पूरी तरीके से, उसके बाद इन्हें स्टोर करेंगे। लीजिए तैयार है एकदम सुपर टेस्टी यमी चटपटा खट्टा मीठा करौंदे का अचार। और आप इसकी कंसिस्टेंसी और रंगत देख सकते हैं, बहुत ही डिलीशियस बना है ये अचार। तैयार अचार को कांच की सूखी और साफ बन्नी में भरकर रखें। अचार को रूम टेम्परेचर पे ही रखें, ये ख़राब नहीं होगा। अचार ख़राब तब होता है जब आपने चाशनी को कच्चा रखा है, यानी कि चाशनी अगर पतली रखे तो अचार ख़राब हो सकता है और चाशनी ज़्यादा पका दी तो अचार स्टिकी हो जाएगा, हार्ड हो जाएगा। इस तैयार चटपटे से अचार को आप सर्व कर सकते हैं पूड़ी पराठे, स्टफ़ पराठे या फिर स्टफ़ पूड़ियों के साथ, या फिर आप इसे सिंपल प्लेन चपाती के साथ भी खाएंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगता है। तो इसे ज़रूर ट्राई करें और अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। ऐसी और भी ढेरों रेसिपीज़ देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब एंड फेसबुक पेज को फॉलो एंड लाइक कर सकते हैं। Thank you so much for watching.